हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, एक बेहद इंपॉर्टेंट खबर लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूँ उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के संबंध में। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है आप सभी युवाओं के लिए। और उत्तर प्रदेश में नई कांस्टेबल भर्ती को लेकर के जो बातें चल रही थी, अब विधानसभा में सरकार ने इसके संबंध एक महत्वपूर्ण बयान जारी किया है और प्रदेश के युवाओं को एक सुनहरा मौका जो है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में अपनी सेवाएँ देने का मिल सकता है। जी हाँ, क्या कुछ खबरें हैं, पूरी खबरें हम लोग विस्तार से देखेंगे, समझेंगे इस वीडियो में, आप अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लीजिएगा सबसे पहले अपडेट प्राप्त करने के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट खबर है और देखते हैं पूरी खबरें विस्तार से यहाँ से प्रिंट मीडिया के माध्यम से जो खबरें हैं यहाँ से यहाँ से खबरें हम सभी लोग देख सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि प्रदेश में पैंतीस हज़ार सिपाहियों की होगी भर्ती, विधानसभा में सरकार ने किया ऐलान। यहाँ से देख सकते हैं पूरी खबरें। पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे युवाओं को जल्द ही नई भर्ती में शामिल होने का मौका मिलेगा। पुलिस विभाग में लगभग पैंतीस हज़ार सिपाहियों की भर्ती शुरू होगी। मंगलवार प्रदेश सरकार ने विधानसभा में पुलिस कांस्टेबल, नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार सात सौ चवालीस पदों एवं आरक्षी पीएससी के आठ हज़ार सात सौ चौदह पदों पर भर्ती करने का ऐलान किया है। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने कहा है कि इन रिक्तियों को भरने का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ को भेज भी दिया गया है। हालाँकि कोविड काल में भर्ती न हो पाने के लिए युवाओं को भर्ती उम्र में छूट देने से इनकार किया। रालोद के प्रसन्न कुमार ने पुलिस के रिक्त पदों भर्ती का सवाल उठाया था। उन्होंने अनुपूरक सवाल किया था कि क्या सरकार बीते तीनों सालों में भर्ती न होने पर भर्ती उम्र में तीन वर्ष की छूट देगी? तो इस पर संसदीय कार्य मंत्री श्री सुरेश खन्ना ने बताया कि योगी सरकार ने एक लाख बत्तीस हज़ार कांस्टेबल की भर्ती की है। इसके अलावा रिक्त पदों भर्ती प्रस्ताव भेजा जा चुका है। उन्होंने कहा कि उम्र बढ़ाने का कोई विचार नहीं है। हालाँकि उन्होंने यह भी स्वीकार किया कि मानक के अनुसार कम पद रखे गए हैं। तो आप देख सकते हैं प्रदेश में पैंतीस हज़ार नई कांस्टेबल भर्ती को लेकर के बात की जा रही है। उम्र सीमा की जो छूट को लेकर के बात अगर किया जाए तो उम्र सीमा की छूट को लेकर के संसदीय कार्य मंत्री ने कहा कि इस पर कोई विचार नहीं है। अभी उम्र सीमा में छूट को लेकर के कोई भी विचार सरकार नहीं कर रही है। यानी उम्र सीमा में छूट को लेकर के अभी कुछ ऐसी खबरें नहीं है कि छूट मिलने वाली है, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है। सरकार पर चीज़ें दबाव बनेंगी तो निश्चित तौर पर उम्र सीमा में भी अभ्यर्थियों को छूट मिल सकती है। जो भी तीन साल चार साल का जो भी छूट होगा वो जो है छूट मिल सकता है। तो एक बेहद इंपॉर्टेंट खबर थी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के संबंध में, नई कांस्टेबल भर्ती के संबंध में, पैंतीस हज़ार कांस्टेबल नई भर्ती के संबंध में कि अधियाचन उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड को पहुंचाया जा चुका है सरकार की तरफ से।
अब बहुत जल्द इसको लेकर के जब भी भर्ती बोर्ड ने विज्ञापन जारी करके ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रियाएं भी शुरू करने को आगे की प्रक्रिया बढ़ा सकती है। तो I hope ये खबर आप सभी लोगों को अच्छी लग रही होगी, तो प्लीज़ आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।